Hello friend, Sunny study point में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ Number system का पार्ट टू, जिसमें मैं आपको परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या पढ़ाऊंगा। तो उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और बाकी मैं आप वीडियो स्टार्ट करता हूं। तो आइए सबसे पहले हम पढ़ते हैं सअभाज्य संख्या। तो सअभाज्य संख्या किसे कहते हैं? यदि किन्हीं दो संख्याओं का मासा एक हो तो उसे सअभाज्य संख्या कहते हैं। आइए जैसे फॉर एग्जाम्पल क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल जैसे टू कॉमा थ्री, इसका हम जब मासा लेंगे तो वन आएगा। इसी तरह फोर कॉमा सेवन, ये भी इसका मासा करेंगे तो वन आएगा। फिर इस तरह कॉमा लेंगे टू कॉमा थ्री, तो ये क्या है, सअभाज्य संख्या है, इसका मासा हमेशा वन आएगा। तो गाइस समझ में आया। अब आते हैं परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या। तो परिमेय संख्या किसे कहते हैं? जैसा कि आपने बहुत पढ़ा होगा, मगर मैं आपको एकदम सिंपल भाषा में बताऊंगा कि परिमेय संख्या किसे कहते हैं। इसकी जिस संख्या को हम p by Q के रूप में लिख सकें, p by Q मतलब अंश और हर के रूप में लिख सकें, पर शर्त यह है कि हर जीरो नहीं होना चाहिए, मतलब क्यू जीरो नहीं होना चाहिए। ये हमेशा प्लस के फॉर्म में, जीरो के फॉर्म में, माइनस के फॉर्म में हो सकते हैं। जैसे two by three, five by seven, zero, under root sixteen, E T C आदि। फिर एक इंपॉर्टेंट नोट है, पाई एक अपरिमेय संख्या है, लेकिन इसका मान मतलब पाई का मान बाईस बटे सात एक परिमेय संख्या है। मतलब पाई एक अपरिमेय संख्या है और इसका मान बाईस बटे सात परिमेय संख्या है। आइए अब इसको पहचानते कैसे हैं देखते हैं। संख्याएं भिन्न में हो तथा ये धनात्मक हो तथा ये ऋणात्मक हो और ये शून्य भी हो। फिर संख्या का वर्गमूल भी निकले और दशमलव के बाद संख्याएं दोहराए भी जाएं और फिर दशमलव के बाद बार भी लगा हो। अब जैसे कैसे, आइए एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे दो बटे तीन, बाईस बटे सात, माइनस दो बटे तीन, माइनस चार, माइनस सेवन बटे nine, five, under root four, under root seven root five, फिर two point nine three nine three और one point four two three ये बार आदि।
फिर आ जाओ अब अपरिमेय संख्याएं। अब अपरिमेय संख्याएं किसे कहते हैं? वह संख्या जो भिन्न के रूप में हो, मतलब p by Q के रूप में हो, किंतु उसका वर्गमूल ना निकले। ठीक है, p by Q के फॉर्म में हो पर उसका वर्गमूल ना निकले और दशमलव के बाद संख्याएं दोहराई भी ना जाएं। जैसे दशमलव के बाद संख्याएं दोहराई ना जाए, जैसे under root sixteen by fifteen, under root two, under root three और फिर two point four nine one seven और ये पाई, ये सब क्या है? ये परिमेय संख्याएं हैं। तो गाइस आपको समझ में आता होगा आशा करता हूं। फिर एक नोट लिखते हैं। नोट में क्या है? कोई भी प्रतीक चिन्ह, कोई भी प्रतीक चिन्ह, सिंबल, जैसे पाई, ओमेगा, ये सब चिन्ह अपरिमेय संख्याएं होती हैं। ठीक है गाइस, फिर आ जाओ आप, कुछ चीजें हैं यु, युग्म अभाज्य संख्याएं या द्वि अभाज्य संख्याएं किसे कहते हैं। इसमें क्या होता है, यदि किसी भी दो अभाज्य संख्याओं का अंतर दो हो, यदि किसी भी दो अभाज्य संख्याओं का अंतर दो हो, उसे द्वि अभाज्य संख्याएं कहते हैं। और दो अभाज्य संख्याएं क्या होती हैं, जैसे three comma five, five comma seven, eleven comma thirteen, seventeen minus oh sorry seventeen comma nineteen मतलब उन्नीस आदि ई टी सी। तो ये हो गई द्वि अभाज्य संख्याएं। ठीक, फिर अब आ जाओ सम्मिश्र संख्याएं, जिसको बोलते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर। कॉम्प्लेक्स नंबर किसे कहते हैं? यदि कोई संख्या ए प्लस आयोटा बी, ये इसको बोलते हैं iota, I O I T, iota B के रूप में हो, जहां ए और बी वास्तविक संख्या हो तथा आई काल्पनिक नंबर हो, सम्मिश्र संख्याएं कहलाती हैं। ठीक है, आई एक काल्पनिक नंबर है और ए, ए और बी क्या है, ये रियल नंबर हैं, मतलब वास्तविक संख्याएं हैं। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए अंडर रूट माइनस थ्री। तो गाइस वीडियो कैसी लगी आप बताइए जरूर कमेंट करके। तब तक के लिए धन्यवाद। नेक्स्ट पार्ट में अगली वीडियो लाता हूँ।